तो देखो WWE वालों ने ब्रॉक लेसनर और जो ओमास वाली चीज़ है वो पूरी तरीके से अनाउंस की है। ब्रॉक आएँगे मंडे नाइट रॉ के अंदर, लेकिन कोई सीन है कि इस वाले पूरे सीन में एक सरप्राइज़ और एक ट्विस्ट आ सकता है। So hello everyone and welcome back to new video. अब देखो ब्रॉक के फैंस को एक आखिरी उम्मीद है आने वाले रॉ के एडिशन से, और फैंस का मानना यह है शायद यहाँ कोई चमत्कार होगा, ब्रॉक लेसनर वर्सेस ओमास का जो मैच है वो रेसलमेनिया में नहीं होगा। लेकिन फाइनली इसको लेकर एक अपडेट आई है सामने, क्या कोई ट्विस्ट आएगा इस कहानी में या फिर नहीं, या फिर सही में रेसलमेनिया के अंदर एक BROCK Vs OMOS का मैच होने वाला और भी कुछ न्यूज एंड अपडेट्स हैं इस वाली वीडियो के अंदर। So without wasting any time let's begin this video. तो देखो पहले मैं वीडियो को शुरू करने वाला हूँ Wrestlemnaia 39 के स्टेटस के साथ में, जो कि हमारे the people champ Rock, Stone Cold Steve Austin और बाकी WWE के लेजेंड्स का। अब देखो यहाँ पर जो रिपोर्ट आई है सामने रिसेंट टाइम में, उसके अकॉर्डिंग डेव मेल्जर का भी ये मानना है कि WWE वालों ने हमेशा डोर्स ओपन रखे हैं द रॉक के लिए और STONE Cold स्टीव ऑस्टिन के लिए। और सीन यहाँ पर यह है कि अगर इस साल नहीं हुआ, मान लो द रॉक से कहा जाता है कि भाई आपको Wrestlemnaia 39 के अंदर कंपीट करना है, द रॉक पहले हाँ कहते हैं, आखिरी में कहते हैं मैं कंपीट नहीं कर पाऊंगा। अगर वो कहते हैं मैं अगले साल कंपीट करूंगा तो WWE उनके लिए ऑलरेडी एक स्लॉट बचा के रख लेती है। यानी कि मैं ये कह सकता हूं कि WWE वाले बिगाड़ना नहीं चाहते द रॉक के साथ में। STONE Cold स्टीव ऑस्टिन का सीन ये है, STONE Cold स्टीव ऑस्टिन का अगर मन चाहे वो WWE के अंदर आएंगे और WWE उनके साथ में पूरे तरीके से ओपन है कि कोई बात नहीं, आपका मन नहीं कर रहा, आप इस साल नहीं तो अगले साल रेसलमेनिया में आ जाना। यानी कि मेरे कहने का कुल मिला के मतलब ये कि इस साल का जो पूरा स्टेटस है दोनों सुपरस्टार्स का वो काफी कंफ्यूजिंग है। हो सकता है STONE Cold तो अपीयर हो जाए, लेकिन द रॉक का फिलहाल ऐसी कोई एज सच विंडो नहीं नजर आ रही है। अब बताया जा रहा है कि भाई Wrestlemnaia 40 के अराउंड एक बार फिर से देखना, ऐसे कुछ रूमर्स आएंगे सामने, बिकॉज हो सकता है कि अगर द रॉक इस साल कंपीट ना करे, वो कहेंगे WWE से यार इस साल नहीं अब अगले साल मैच करते हैं रोमन रेंस वर्सेस रॉक का। तो अब ये चीज अगले साल के लिए हो सकता है पोस्टपोन हो गई हो, लेकिन WWE के कुछ लेजेंड्स हैं जिनकी जो you know किस इस तरीके से डील रहती कंपनी के साथ में कि इस साल नहीं तो अगले साल से ही, बिकॉज WWE इन सुपरस्टार्स को किसी भी हालत में प्रेशराइज नहीं कर सकती है। चलो बात करते हैं नेक्स्ट अपडेट के बारे में। इस बार एलिमिनेशन चेंबर के प्रीमियम लाइव इवेंट के बारे में जुड़ी है और क्या जो WWE का एलिमिनेशन चेंबर का शो था वो बन चुका है टीवी 14 शो। अब मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि अगर आप देखोगे जो WWE का पीकॉक नेटवर्क के ऊपर ये पूरा शो शेड्यूल किया जा रहा है उसका स्क्रीनशॉट देखो, यहाँ लिखा है WWE TV 14 elimination chamber. इसका मतलब ये जो एलिमिनेशन चेंबर का शो है WWE उसे टीवी 14 शो कंसीडर कर रही है। अगर आपने देखा होगा WWE कुछ प्रीमियम लाइव इवेंट्स होते हैं, मैंने देखा था पास के अंदर कुछ रॉयल रंबल के शोज भी थे जो कि टीवी 14 कैटेगरी में कंसीडर किए जा रहे थे, और मुझे ऐसा लग रहा है एलिमिनेशन चेंबर का जो क्राउड है वो एक मैसिव रिस्पॉन्सिबल है इसको टीवी 14 बनाने के लिए। अगर आप एफ यू रोमन के चैंट्स करते हो तो भाई ये सीन बनता है यार कि WWE वालों को इसे टीवी 14 की कैटेगरी में डालना ही पड़ेगा, और मेरे हिसाब से ये वो रीजन एलिमिनेशन चेंबर का जो शो है वो टीवी 14 के अंदर आ चुका है। वैसे देखा जाए शो पर वायलेंस वगैरह भी होता है तो WWE तब भी कंसीडर करती है एक टीवी 14 शो इसे बनाने के लिए, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है कि क्राउड के <clears throat> उल्टे सीधे चांस के कारण WWE को इसे टीवी 14 शो कंसीडर करना पड़ा। चलो बात करते हैं एक सरप्राइज़ RETURN के बारे में, जो कि WWE के अंदर इन फ्यूचर ज़रूर होने वाली है। हो सकता है वो RETURN पोस्टपोन हो गई हो, लेकिन वो RETURN कैंसिल बिल्कुल भी नहीं हुई है। मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पर ट्रिश स्ट्रेटस के बारे में। देखो जो रिसेंट टाइम में बातें आ रही है सामने, उसके अकॉर्डिंग जो ट्रिश स्ट्रेटस है, उनका जो एंगल है वो रिसेंटली रॉ के अंदर शेड्यूल किया गया था, लेकिन आखिरी मोमेंट के ऊपर ट्रिपल एच ने उस वाले एंगल को पुल आउट कर लिया। अब बताया जा रहा है कि रीजन क्या है उसके पीछे बताया नहीं है कि भाई क्यों ट्रिश स्ट्रेटस को लगातार WWE पुल आउट कर रही है, लेकिन ये बात कंफर्म है कि ट्रिश स्ट्रेटस रिसेंटली रॉ के बैक स्टेज के ऊपर भी थी। तो WWE वाले के मन में पता नहीं क्या प्लानिंग चल रही है, क्या पूरे तरीके से वो करना चाह रहे ट्रिश स्ट्रेटस के साथ में, लेकिन ये कुछ न्यूज एंड अपडेट है कि हाँ ट्रिश स्ट्रेटस जो है वो रिसेंटली रॉ के बैक स्टेज के ऊपर थी, लेकिन आखिरी टाइम पे WWE ने उन्हें पुल आउट कर लिया। लेकिन स्टिल ये बात बताई जा रही है कि वो Wrestlemania शो के अंदर अपीयर होने वाले हैं किसी भी फ्यूड या फिर स्टोरी लाइन के अंदर। चलो बढ़ते हैं आज की हमारी नेक्स्ट एंड फाइनल स्टोरी की तरफ। इस बार काउ बॉय ब्रॉक लेसनर के बारे में जुड़ी है और जो ब्रॉक लेसनर एंड ओमास का सीन है, फैंस चाहते हैं कि भाई एक बार फिर से वो क्लियर हो जाए कि पूरी पिक्चर क्या एक्चुअल में। मेरे पिक्चर वर्ड कहने का मतलब ये क्या जो BROCK Vs OMOS का मैच है वो एक्चुअल में हो रहा है या फिर नहीं, क्योंकि फैंस को बिलीव नहीं हो रहा है यार। जब आपके पास बॉबी लैशली एज ऑप्शन हो, आपके अंदर आपके पास गंथर एज ऑप्शन हो और आप ट्रिपल एच हो, तब आप इतनी बेकार बुकिंग कर रहे हैं तो फैंस को बिलीव नहीं होगा। लेकिन फाइनली इसको लेकर डेव मेल्ट्जर की तरफ से एक अपडेट आई है सामने। मेल्ट्जर ने कहा है कोई TWIST नहीं होगा, कोई टर्न नहीं होने वाला है, कोई चमत्कार नहीं होने वाला है और होने वाला यही सेम मैच यानी कि Brock Lesnar versus Omos at WrestleMania 39। ये मैच पूरी तरीके से लॉक्ड है और WWE इसी मैच के साथ जाने वाले। मैंने अपनी एक वीडियो के अंदर बताया भी था कि अब WWE वाले ब्रे वायट वर्सेस जो बॉबी लैशली का मैच है वो करवाएंगे। On the same other hand अभी बात भी कंफर्म है कि BROCK Vs OMOS ही होने वाला है, कोई चमत्कार नहीं होगा, कोई ऐसा नहीं होने वाला कि भैया ये देखो अचानक से कौन आ गया और अब ये बंदा ब्रॉक का फेस करेगा, नहीं ऐसा नहीं है। ओमास को WWE ब्रिज बिल्कुल यूज नहीं कर रही है, ओमास वर्सेस ब्रॉक लेसनर का मैच ही होने वाला है WWE के WrestleMania shows of the shows में। तो मेरे हिसाब से बहुत बेकार, बहुत अननेसेसरी मैच है और मैं तो इसे ब्रॉक की वर्स्ट Wrestlemania बुकिंग भी कंसीडर करूंगा। आपका क्या रिएक्शन है इस वाली चीज को लेकर बताना कमेंट सेक्शन में। एंड बाय the way आज की वाली वीडियो बस यहीं तक थी। अगर ये वाली वीडियो पसंद आई है फटाफट से इस वाले वीडियो को नीचे लाइक करो, साथ ही में जो लोग चैनल के ऊपर न्यू है सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करो चैनल को, बेल नोटिफिकेशन को कर देना ऑन। मिलता हूं आपसे आके नेक्स्ट वीडियो के अंदर बहुत ही ज्यादा जल्दी। Till then bye bye, take care.